Hey everyone, good morning. This is Poulami and welcome to my channel Bifocal Zindagi. कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ आप सब अच्छे हो। मैं भी अच्छी हूँ। आज सुबह ब्लॉग को स्टार्ट कर रही हूँ और ये देखिए मैं नहा के आई हूँ। अभी मैं जा रही हूँ शिवम के घर। मेरा जो भाई है कज़िन, तो उनके घर में ना आज पूजा है, House Warming है आज। उन लोगों ने नया घर बनाया है तो उसका पूजा है आज। तो अभी जाऊंगी मैं चाची को थोड़ा बहुत हेल्प करने, पूजा का जो प्रिपरेशन होता है वो सब। और फिर उसके बाद दिन में तो थोड़ा प्रोग्राम है ही, तो आज का पूरा सब कुछ मैं शेयर करूंगी आपके साथ। आशा करती हूँ ये व्लॉग आपको अच्छा लगेगा। So keep watching.
यहाँ पे देखिए नहा के आके हम सब बैठ के पूजा का काम कर रहे हैं। यहाँ पे मैं, चाची और वो एक मौसी है, चाची की बड़ी बहन, तो हम सब बैठ के यहाँ पे पूजा की तैयारी कर रहे हैं। थोड़ी देर में पंडित जी आएंगे और उसके बाद पूजा होगा। आज तुलसी जी का और सत्यनारायण का पूजा होगा यहाँ पे, तो उसी की तैयारी कर रहे हैं।
Hello everyone, अभी देखिए मैंने एक सलवार सूट पहना है और अभी मैं फिर से जा रही हूँ शिवम के घर। उधर पूजा चल रहा है ना, तो सोच रही हूँ थोड़ा देख के आती हूँ और थोड़ा पूजा आपके साथ भी शेयर करूँगी।
मैं थोड़ा सा तैयार होके आ गई हूँ शिवम के घर फिर से। और यहाँ पे देखिए पंडित जी ने पूजा शुरू भी कर दिया है। पूजा शुरू हो जाएगा तो नारायण जी का और तुलसी जी का पूजा पंडित जी अभी कर रहे हैं और सब कुछ प्रिपरेशन हो चुका है।
यदि गन्धपुष्पे ओं तुलस्यै नमः, यदि गन्धपुष्पे ओं तुलस्यै नमः, यदि गन्धपुष्पे ओं तुलस्यै नमः।
दूसरे तरफ जो पूजा का भोग है वो बनाया जा रहा है, भोग प्रसाद जो है। और चलिए इस बीच मैं शिवम का घर आपको दिखाती हूँ। वो पिंक वाला जो घर है वो मेरा घर है और ये शिवम का नया बिल्डिंग है। तो थोड़ा बहुत मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तो सबसे पहले हम लोग अंदर चलते हैं और अंदर जाते ही राइट हैंड साइड पे सबसे पहले आता है पूजा रूम, भगवान जी का रूम जो होता है वो वाला। तो देखिए छोटा सा बहुत ही सुंदर उसने बनाया है ये। और उसके बाद सीधा सामने एक बड़ा सा बेडरूम है जिसमें आज पूजा हो रहा है सत्यनारायण। और ये लेफ़्ट साइड में ये एक ड्राइंग रूम बनेगा और ये एक दूसरा बेडरूम है। और इसके सामने सीधा जो आप दरवाज़ा देख रहे हो उधर और एक बेडरूम है। ये एक 3 BHK house है आप बोल सकते हो। और फिर किचन और बाथरूम वगैरह है। पूरा घर का होम टूर मैं कोशिश करूँगी एक दिन आप लोगों के साथ शेयर करने के लिए।
पुंडरीकाक्षं सर्वपापहर हरे।
त्रैलोक्य पूजित श्रीमान सदा विजयवर्धन।
पूजा कंप्लीट हो चुका है और अभी भोग लगाया जाएगा भगवान जी को। तो ये देखिए भोग बन गया है, तो लाके रखा जा रहा है यहाँ पे। और सत्यनारायण के पूजा में ना हमारे इधर चावल का भोग लगता है, साथ में 5 तरह का भाजा जो है फ्राई वो रहता है, और उसके साथ बाकी जो कड़ी वगैरह बनता है वो सब। तो यहाँ पे देखिए एक आया है प्लेट, ये दूसरा प्लेट आ रहा है, क्योंकि आज सत्यनारायण का पूजा हुआ, साथ में तुलसी जी का भी पूजा हुआ है, तो इसलिए। और अभी पंडित जी पूजा करके भोग लगाएंगे भगवान जी को मंत्र पढ़ के, तो वही वो कर रहे हैं अभी। ऐसे दरवाज़ा लगा के बाहर खड़े होके भोग लगाया जाता है। तो भोग हो जाने के बाद हम सब अभी ना पुष्पांजलि ले रहे हैं और पंडित जी हम लोगों को मंत्र बोल रहे हैं और वही हम लोग बोल रहे हैं साथ।
पापोहं पाप कर्माहं पापात्मा पाप संभव त्राहि मां।
पुष्पांजलि हो जाने के बाद हम लोग अभी एक एक करके हर कोई जो चरणामृत होता है वो ले रहे हैं और शिवम हम सब में डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है चरणामृत। तो पूजा हम लोगों का आज का हो गया है। तो अभी चलिए आपको मैं दिखाती हूँ कि आज एक्चुअली खाने में क्या बना है और भोग में क्या लगा है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले है बैंगन भाजी और भी कुछ कुछ भाजी था, साथ में यहाँ पे है साग, साथ में ये है सीम की सरसों डाल के एक सब्ज़ी, यहाँ पे है चने दाल की पतली सी दाल, और यहाँ पे है शुक्तो, साथ में है ये पनीर गोभी और मटर डाल के एक करी, और है साथ में टमाटो का मीठा चटनी, और साथ में है यमी सा खीर। तो ये ऑल टुगेदर आज का मेनू है। और अभी देखिए सारे कोई खाने के लिए बैठ चुके हैं, मम्मी लोग डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, मैं भी कर रही थी लेकिन मैंने सोचा थोड़ा क्लिप आप लोगों के लिए लेती हूँ इसलिए। तो सब कोई अभी खाना खा रहे हैं, उसके बाद हम लोग भी खा लेंगे।
हे एवरीवन, अभी शाम का टाइम है और मैं घर आई थी, फिर थोड़ी देर मैंने रेस्ट किया और अभी फिर से जा रही हूँ चाची के घर। वहाँ पे अभी भगवान जी का जो गाना वाना होता है ना, प्रेयर्स, वो होगा अभी। बंगाली में इसको कीर्तन बोलते हैं, तो कीर्तन होगा अभी। तो इसके लिए मैं अभी जा रही हूँ वहाँ पे, तो आपके साथ भी थोड़ा बहुत शेयर करूँगी कि क्या हो रहा है। और पूजा आज का बहुत अच्छा हुआ, पूरा दिन तो बहुत अच्छा गया। और थोड़ा सा क्लिप मैंने शिवम के घर का भी शेयर किया था, सो कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और चलिए अभी आपको दिखाती हूँ कीर्तन क्या हो रहा है वो।
यहाँ पे देखिए मैं आई और कीर्तन शुरू भी हो गया है, सब लोग बैठ के अभी गाना गा रहे हैं एक साथ।
কবে গৌর পাবো হৃদয় মাঝে রাখিব।
यहाँ पे मम्मी और एक आंटी बैठी हुई है। सब लोग हम लोग बैठ के कीर्तन एंजॉय कर रहे हैं और इधर मैं, शिवम हम लोग भी बैठे हुए हैं। साथ में हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा धमाइल डांस भी कर लेते हैं। कीर्तन फाइनली ख़त्म हो चुका है और अभी ये जो प्रसाद है इसको सब में बांटा जाएगा। तो ये इतना ऐसे डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। तो ये देखिए ऐसे छोड़ेंगे और इसको पकड़ना होता है, बहुत शुभ माना जाता है। तो यहाँ पे ही आज का प्रोग्राम ख़त्म होता है और मैं ब्लॉग को भी यहीं पे एंड करती हूँ। आशा करती हूँ ये ब्लॉग आपको अच्छा लगा होगा। नेक्स्ट ब्लॉग में मुलाकात होगी फिर, तब तक चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बहुत अच्छे से रहिए। मिलती हूँ फिर नए ब्लॉग में, तब तक के लिए देखते रहिए Bifocal Zindagi.